दोस्तों बोलीवुड के न्यूँ खूबसूरत यंग फिटनेस फ्रीक एक्ट्राफी अनकमफर्टेबल नदर आए एक्ट्रस ने स्ट्राफडस ड्रेस केरी किया था लेकिन ड्रेस की फिटिंग बहुत डूस थी एक्ट्रस सारे इवंट में इसको ही सेट करते रही कि कहीं ये नीचे ना गिर जाये ऐसा ही ड्रेस केरी किया था लेकिन वो बहुत कमफर्टेबल थी लेकिन तारा स्टारिया अपने इस लूप में जरा भी कमफर्टेबल नहीं दिखी कभी सोट तो कभी पैंट को सेट करने और अब एक्ट्रस ने अपना काफी वेट डूस कर लिया ध। वैज दोस्तो एक्ट्रस पॉर्मोशन के दूरान बैठे भी अपने ड्रेस को ही सेट करती रहीं और शायद यही सोचती रही होंगी कि कोई और ड्रेस पहन लेती लास्ट में जब कॉयक करती नजर आई दोस्तों इससे पहले भी एक्टरस बहुत ज़ादा चरचाओं में आई थी जब दिवाली पार्टी में एक्टरस अपने बॉइफरेंगे साथ मुची थी इस पार्टी के लिए एक्टरस ने बहुत ही बोल्ड ड्रेस केरी किया था और इस ड्रेस की वज़ा से थोड़ी अंकमपर्टेबल भी दिखी और कई बार इनको ड्रेस सेट करते भी दिखा गया लेकिन दोस्तो एक्टरस ने मरजामा फिलम की पार्टी के लिए जो ड्रेस पहना था इसे बहुत ज़्यादा पसंद किया गया और एक्टरस पार्टी में हर किसी की नजरें एक्टरस की लुक पर ही ठहर गई थी और एक्टरस भी इस ड्रेस में कमाल की खुश्वत लग रही थी दोस्तो एक्टरस ने स्टूडन ओफ दी एर टू मुवी से बोलिवुड में अपना कैर्टरस एक फिलम में काम करने का 2-3 करोरों पर चार्ज करती है एक्टरस के लग कुल नेटवर्ट की बात करें तो इनकी नेटवर्ट 1 मिलियन डॉलर है एक्टरस के लग कार कोलेक्शन की बास डीज बैंड जी एल्लेस है जिसकी प्राइस 70 लेग है तो दोस्तों आपको तारा स्टारिया के इन ड्रेसिस के बारे में क्या कहना है अपनी राए हमें कोमेंट करके जरूर बताएं